पापा हमारा देश कब सुधरेगा? बेटा जब हमारी देश की नेता सुधरेंगे? और नेता कब सुधरेंगे? बेटा ये नेता कभी नहीं सुधरेंगे, इनको हरा कर अच्छे नए नेताओं को जितवाना होगा अच्छा, और वो कब जीतेंगे? जब लोग उने वोट देंगे अच्छा और लोग कब देंगे बेटा लोग जब देंगे देखा जाएगा तू क्यों मेरी ले रहा है पर किसी को तो सुधरना ही होगा न पता किसे सुधारना है साले को भी सुधार देते हैं इंडिया को बता कहां रहता है ये इंडिया साले को घर में घुशके मारेंगे अबे मैं इंडिया जानी अपने भारत देश के सुधरने की बात कर रहा हूँ अच्छा वो तो कभी नहीं होगा क्यों? क्योंकि भारत एक पुरानी बिल्डिंग ही तरह है जिसको गिरा कर नया बनाने की जुरूरत है मतलब? मतलब कि नए अच्छे नेताओं को जित्वाना होगा अरे वा यार तेरे ख्याल तो बिल्कुल पापा से मिलते हैं उन्होंने भी यही कहदा थोड़ी दिर पहले अच्छा अंकल आपने कहां पढ़ा था ये? बेटा पढ़ा कहां से होगा? ये मेरे अपने विचार हैं किसीने कल के अख़बार में लिख दिये होंगे आपको कैसे पता के कल के अख़बार में लिखा था ये? अरे तु छोड़ना इन बातों को मैं तो इस बार किसी अच्छे उमीदवार को दूँगा अबे देने से देश थोड़ी सोधरेगा अबे मैं वोट देने की बात कर रहा हूँ हमें दो हमें दो हम तुमारी लेके रहेंगे कौन है आप और क्या लेके रहेंगे? देखिए मैं आपके इलाके से इस बार एलेक्शन में खड़ा हो रहा हूँ तो वोट मागने आए हूँ आप लोगों से अंकल हम क्यों दें आपको? ठीक है मत देना लेकिन वोट दे देना अरे वोट की ही बात कर रहा है अरे आपको वोट कैसे दे दे आप लोगों कुछ करते तो हो नहीं देखिए अगर इस बार मैं जीता तो आपके शहर को अमेरिका जैसा बना दूँगा आप नेता लोग सरफ बोलते हो करते कुछ नहीं अरे पहले दो तो सही फिर ही करूँगा ना क्या? मेरा मतला मुझे पहले वोट दे कर जिताओ फिर मैं तुमारे शहर का भला करूँगा अंकल मैं आपको अपनी वोट दे दोगा बस मेरा रिचार्ज करवा देना आप क्या उसे गलत सलाह दे रहे हो? अरे आप जैसे लोग ही होते हैं जो पैसों की लाज़च में अपनी वोट बेज देते हैं और फिर रोते रहते हैं सरकार अच्छी नहीं है ये अच्छा नहीं है अरे अगर पहले ही अपनी वोट किसी अच्छा उमीदवार को दो तो ये प्रशानी ही नहूं ना वाँ वेटा वाँ तुझे इतना ग्यान है मुझे आज पता चला तेरी बात सही है अंकल हम आपको वोट नहीं देंगे अब ये सालों मैं अच्छा उमीदवार हूँ देश का भला करना चाहता हूँ अंकल आपका चो निशान क्या है मेरा चो निशान खड़ा कौक खड़ा कौक मतलब मतलब खड़ा कौक मतलब खड़ा मुर्गा हाँ अच्छा अच्छा भाई साब आपका मुर्गा ठक जाएगा खड़ा खड़ा एलेक्शन तक बिठा लीजिए उसे भाई साब ये मेरा कौक है हमेशा खड़ा ही रहता है अंकल किस बाबा की जड़ी बुटी खाते हुआ आप जड़ी बुटी मतलब नहीं नहीं अंकल कुछ नहीं आप एलेक्शन की बात कीजिए इसमें बात क्या करनी आने वाली पीस तारिश को मुझे दीजी और देश का कलियान करवाईए अंकल अगर आप जीत गए तो सबसे पहला काम क्या करोगे हाँ बताईए सबसे पहले मैं अपना कलियान करूँगा क्यूंकि मैं बहुत गरीब हूँ तु देश का कलियान कब करूगे हाँ देश का भी करेंगे सही समय आने पर और वो सही समय कब आएगा पहले जीतने तो दो फिर ही करूँगा न हलो क्या बैठा मुर्गा वले अपना विरोद कर रहे हैं मैं भी आ रहा हूँ चलिए मैं चलता हूँ और वोट मुझे ही देना क्यूंकि मैं इमानदार हूँ जी ठीक है ठीक है अंकल क्यूंकि हमें दो हमें दो हम तुमारी लेके रहेंगे चलो बेटा लगता है इस पर इनको ही देनी पड़ेगी पर अंकल वो तो चलेगे ये देखो मेरी नई साड़ी कैसी है करती है खर्चा कितनी की ली अरे फ्री में ली है कैसे अरे वो बाहर खड़ा मुर्गा मुर्गा मुले बोट मांग रहे हैं और आर्तों को फ्री में साड़ी हैं क्या इसका मतलब वो धोखे बाज निकला क्या धोखे बाज निकला मैं तो अपनी वोटों से ही दूगी इस पर अरे क्या पागलों जसी बातें कर रही हो एक साड़ी के लिए अपनी वोट बेच दूगी वाँ तो शाबश तुम तो कभी साड़ी दिलाते नहीं मैं तो अपनी वोटन को ही दूँगी और तुम लोग भी उनको ही देगा आंती हम नहीं देंगे उन्हे साबश शाबश बीटा अरे वो मर्दों को दो दो हजार पा दे रहे हैं फ्री में क्या है पीटा मैं क्या कह रहा हूँ के पापा नहीं पापा नहीं पीटा बिचारों को एक माउका देखर तो देखते है पापा आप जैसे लोगों को समझाने का कोई फाइदा नहीं अरे पीटा अच्छा गाम करेंगे चल मैं लेकर आता हूँ देख चलेगी न तरे पापा ममी कोई दे या ना दे लेकिन हम अपनी वोटो से नहीं देंगे क्यों हाँ अच्छा अरे वो नौजवानों को एक एक फोन दे रहे है फोन से वो हमें नहीं खरीद सकते अरे कोई मामूली फोन नहीं है वो जिसपे खाई हुए सेब की फोटो होती है वो फोन दे रहे है कौन सा आईफोन हाँ हाँ वही मैं फोन क्या भाई क्या बोलता है नई पार्टी है बिचारों को एक मौका तो देना चाहिए मुझे लगता है तू सही बोल रहा है चल फोन लेकर आते हैं मुझे लगता है